जैसे जब हम भारत से अमेरिका जाते हैं, तो वहाँ पर भारत का रूपया नहीं चलता है, वहाँ पर तो केवल अमेरिकन डॉलर ही चलता है, भारत का रूपया नहीं चलता, लेकिन एक उपाय है जिससे हमारा काम बन सकता है, क्या अगर हम हमारे रुपे को अमेरिकन डॉलर के रुप में चेंज कर दें तब हमारा काम बन सकता है ठीक उसी प्रकार जब हम इस प्रित्वी लोग से नरक लोग में जाते हैं तो वहाँ पर भी संसार का पैसा नहीं चलता है वहाँ पर तो केवल भगवान का नाम ही चलता है भगवान की भक्ती ही चलती है संसार का पैसा नहीं चलता लेकिन हमारे पास तो संसार का पैसा ही है तब क्या करें हमारे संत लोग कहते हैं एक उपाय है हम जो है हमारे धन को भगवान की सेवा में खर्च करके संत महात्माओं की सेवा में खर्च करके हम हमारे धन को भक्ती के रूप में बदल सकते हैं भगवान के नाम के रूप में बदल सकते हैं तब हमारा काम बन सकता है अर्थात हम नरक की यातना से बच सकते हैं अतह आज से ही अभी से ही आप जो है अपने धन को संत महात्माओं की सेवा में खर्च करके भगवान की सेवा में खर्च करके उसे भक्ती के रुप में बदलना सुरू कर दीजिए भगवान के नाम के रुप में बदलना सुरू कर दीजिए अर्थात सरल सब्दों में कहें तो आज से आप भगवान के नाम रुपी धन को संग्रव करना प्रारंब कर दीजिए क्योंकि नरक लोक में भगवान का नाम ही चलता है संसार का पैसा नहीं चलता मैं यह नहीं कहता पैसे मत कमाईए पैसे कमाईए लेकिन साथ ही साथ आप भगवान के नाम रुपी धन को भी संग्रह कीजिए क्योंकि नरक लोक में केवल भगवान का नाम ही चलता है